Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, Sonic मूवी एक लेजेंडरी मूवी साबित हुई है। Sonic की कास्ट, उसकी स्क्रिप्ट राइटिंग और डायरेक्शन, ये सब मिलके एक मास्टरपीस बनाते हैं। इस मूवी में भी हमें Jim Carrey as a doctor Robotnik दिखाई देंगे। मूवी के स्टार्टिंग में हमें मशरूम यूनिवर्स दिखाया जाता है, जहां पर अब तक भी डॉक्टर रोबोटनिक्स अटके हुए थे। यहाँ पर भी उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट करना नहीं छोड़े थे और वो हर दिन Sonic को याद करते हैं, क्योंकि उन्हीं की वजह से डॉक्टर रोबोटनिक्स यहाँ पर अटके हुए हैं। फालतू बैठे बैठे अब डॉक्टर रोबोटनिक्स ने यहाँ पर खुद के स्पेसशिप से एक और नया गैजेट बना लिया था यहाँ से बाहर जाने के लिए। इसी के साथ में डॉक्टर रोबोटनिक्स के पास में Sonic का एक हेयर था, जिसके अंदर अल्टीमेट पावर्स भी थी। डॉक्टर रोबोटनिक्स अपना आखिरी एक्सपेरिमेंट करने वाले थे, जिसके बाद में वो यहाँ से बाहर निकलने के सारे सपने देख चुके थे। टाइम था इस हेयर को यूज करने का, जिसके बाद में वहाँ Sonic का हेयर अपना मैजिक दिखाना शुरू करता है। काफी ज्यादा लाइट के साथ में यहाँ पे एनर्जी प्रोड्यूस होती है और एक बड़ा सा ब्लास्ट होता है। साथ ही साथ एक रिंग ओपन होती है, जिसके अंदर दूसरे यूनिवर्स के लोग मशरूम यूनिवर्स के अंदर पहुंच जाते हैं, जो कि डॉक्टर को मारने के लिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन डॉक्टर ने यहाँ पे पहले से ही काफी सारे ट्रैप लगा रखे थे। एक एक ट्रैप अपना काम करता है और ये सारे लोग यहीं पे मारे जाते हैं। डॉक्टर भागने के लिए आगे बढ़ते हैं इस रिंग से जाने के लिए, लेकिन तभी वहाँ पे एक और Hedgehog की एंट्री होती है। इस Hedgehog का नाम नकल्स था और नकल्स भी यहाँ पे Sonic को ही ढूंढता हुआ पहुंचा था। नकल्स जब यहाँ पे डॉक्टर के हाथ में Sonic का हेयर देखता है तो पूछता है कि आखिर Sonic कहाँ मिलेगा। अब डॉक्टर को यहाँ से बाहर भी निकलना था और Sonic से बदला भी लेना था। इसी कारण वो नकल्स को बताता है कि ये हेयर वाला मालिक यानी कि Sonic जहाँ मिलेगा मैं वहाँ तुम्हें लेके जा सकता हूँ। और अब डॉक्टर यहाँ नकल्स के साथ में निकल पड़ता है। अब अगला सीन हमें यहाँ अर्थ का दिखाया जाता है। यहाँ घर आने के बाद हमें पता चलता है कि मैडी की सिस्टर रेचल, जिसे कि हमने फर्स्ट मूवी में देखा था, जो कि Sonic को देखते ही बेहोश हो गई थी, एक दो दिन बाद उसकी शादी होने वाली थी। टॉम और मैडी मैडी की सिस्टर की शादी में जाने के लिए निकलने वाले थे। Sonic इनकी मदद करता है, एक रिंग ओपन करता है और खूब सारे प्रॉमिस करता है कि वो घर में अच्छे से रहेगा, कुछ तोड़फोड़ नहीं करेगा और सारी चीजें संभाल लेगा। यहाँ Sonic इन दोनों को भेज देता है और वापस लौटने के लिए एक रिंग देता है और साथ ही साथ डायरेक्शन भी बताता है। यहाँ अब हमें टेल्स के बारे में दिखाया जाता है, जो कि Sonic के फर्स्ट पार्ट में भी दिखाया गया था। Sonic एक रिंग के जरिए और कुछ टेक्नोलॉजी की मदद से अर्थ पे पहुंच चुका था। टेल्स यहाँ पे Sonic को वार्निंग देने आया था और इसी के साथ में कुछ इन्फॉर्मेशन भी देने के लिए आया था। यहाँ पर Sonic अभी अपने घर के अंदर एंजॉय कर ही रहा था, तभी घर के अंदर लाइट के अंदर फ्लक्चुएशंस आते हैं और सारी लाइट्स बंद हो जाती है। Sonic को लगता है कि उसके घर वाले आए होंगे, लेकिन तभी दरवाजे का नॉब तोड़ते हुए यहाँ पे एंट्री होती है डॉक्टर रोबोटनिक्स की। Sonic समझ नहीं पाता कि आखिर वो मशरूम प्लेनेट से यहाँ कैसे पहुँच गया।
इस बार Sonic सोचता है कि वो रोबोटनिक्स को जिंदा नहीं छोड़ेगा, लेकिन Sonic रोबोटनिक्स के अटैक करने से पहले ही खुद जख्मी हो जाता है, क्योंकि इस बार Sonic पे अटैक करने के लिए नकल्स उसके सामने था। यहाँ नकल्स Sonic को बहुत इजीली रोक लेता है और उसके बाद उसे पंच भी मारता है। नकल Sonic को पकड़ता है और मास्टर एमराल्ड के बारे में पूछता है। Sonic को कुछ नहीं पता था कि नकल्स आखिर किस एमराल्ड के बारे में बात कर रहा है। यहाँ पे अब नकल्स बोलना स्टार्ट करता है कि लॉन्ग क्लॉ आखिर कैसे मारी गई। लॉन्ग क्लॉ के ऊपर अकेटना वॉरियर्स ने अटैक किया था और उसी के कारण लॉन्ग क्लॉ मारी गई है, क्योंकि उनके पास एमराल्ड का राज था और अब वही एमराल्ड का राज जरूर तुम्हें पता होगा। अगर Sonic तुमने ये नहीं बताया तो मैं तुम्हें भी जान से मार डालूंगा। अब यहाँ पे Sonic ऑलमोस्ट खत्म होने ही वाला था क्योंकि नकल्स उसे जिंदा नहीं छोड़ता। तभी वहाँ पे टेल्स पहुंच जाता है, वही पुलिस की गाड़ी लेके Sonic की जान बचाता है और उसे अपने साथ लेके निकल जाता है। नकल्स काफी दूर तक उनका पीछा करता है। अब Sonic को ये नहीं पता कि अब टेल्स यहाँ पे कैसे आ गया, टेल्स कहाँ से आया है और आखिर उसने Sonic की जान क्यों बचाई है। इतने सारे क्वेश्चन अभी Sonic के पास में थे, लेकिन Sonic की जान टेल्स ने बचाई थी, वही अभी सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट था। टेल्स अब यहाँ पे नकल्स के बारे में बताना स्टार्ट करता है, जो कि अब तक के यूनिवर्स का सबसे डेंजरस और सबसे पावरफुल वॉरियर है और उसकी खोज मास्टर एमराल्ड है। नकल्स यहाँ पे इसलिए आया है क्योंकि वो तुम्हें ढूंढना चाहता है। नकल्स को यही लगता है कि मास्टर एमराल्ड के बारे में सब कुछ तुम्हें पता है। या नकल्स टेल की कार पे अटैक कर चुका था। अब टेल्स Sonic को कहता है कि तुम्हें मुझ पे बिलीव है ना, और उसके बाद टेल्स उस कार को नीचे खाई में गिरा देता है। टेल्स के पास पावर थी क्योंकि वो एक फॉक्स था और उसके पास में दो टेल थी, जिसके कारण वो उड़ सकता था। नकल्स तो माउंटेन को पकड़ लेता है और ऊपर चढ़ने की कोशिश करता है। वहीं पे टेल्स Sonic को लेके उड़ जाता है। यहाँ पे डॉक्टर रोबोटनिक्स अपने असिस्टेंट स्टोन को मैसेज भेजते हैं और उसे बताते हैं कि वो वापस आ चुके हैं। स्टोन अपने सारे काम को बंद करता है क्योंकि इतने टाइम से बस वो एक कैफे चला रहा था। डॉक्टर रोबोटनिक्स का मैसेज आते ही वो अपने कैफे को बंद करता है और उनकी मदद के लिए रोबोटनिक्स का गैजेट भेजता है। अब जब रोबोटनिक्स का गैजेट आ चुका था तो उसके अंदर काफी सारे ड्रोन भरे हुए थे। अब जब उन्हें इन्फिनिटी पावर के बारे में पता चल चुका था तो डॉक्टर रोबोटनिक्स के मन में वो पावर भी थी। डील के अंदर ये कहा जाता है कि डॉक्टर रोबोटनिक्स उस अल्टीमेट पावर को ढूंढने में नकल्स की मदद करेंगे। वहीं पे नकल्स डॉक्टर रोबोटनिक्स के पास Sonic ला के देगा। यहाँ Sonic अब अपनी जान बचा के एक जगह पे पहुंचता है जहाँ पे उसे एक पुलिस वाला भी मिलता है। साथ ही साथ Sonic के पास लॉन्ग क्लॉ का एक मैप भी था। टेल्स यहाँ पे नकल्स के बारे में पूछता है कि आखिर वो नकल्स के बारे में कितना जानता है। यहाँ पे Sonic टेल्स से ये भी पूछता है कि आखिर उसने लॉन्ग क्लॉ का जिक्र ही क्यों किया, वो आखिर लॉन्ग क्लॉ को कैसे जानता है। यहाँ पे टेल्स Sonic को कहता है कि जरूर लॉन्ग क्लॉ उस मास्टर एमराल्ड के बारे में जानती होंगी, इसी कारण नकल्स ने उनका नाम लिया है। अब Sonic उसी मैप पे अपना फिंगर रखता है। ये लॉन्ग क्लॉ ने आखिरी वक्त दिया था Sonic को। Sonic के टच करते ही वो पूरा मैप चमकने लगता है। उसकी ब्राइटनेस के बाद में वहाँ लॉन्ग क्लॉ निकल के आती है। ये लॉन्ग क्लॉ का एक आखिरी मैसेज था Sonic के लिए, क्योंकि लॉन्ग क्लॉ Sonic के लिए सब कुछ था। यहाँ पे लॉन्ग क्लॉ Sonic को मैसेज देना स्टार्ट करती है कि मास्टर एमराल्ड के अंदर दुनिया की सबसे ज्यादा इन्फिनिटी और स्ट्रॉन्ग पावर्स है और उसे दुनिया के लोगों से बचाने के लिए एक सीक्रेट टेम्पल के अंदर रखा गया है ताकि वो किसी भी गलत हाथों में न आ पाए। वो एमराल्ड इतना ज्यादा पावरफुल है कि वो जिसके भी पास रहेगा हर यूनिवर्स का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पर्सन बन जाएगा। ये मास्टर एमराल्ड इसलिए इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि किसी की भी सोच को सच कर सकता है। लॉन्ग क्लॉ जाने से पहले कहती है कि जब तक वो जिंदा थी तब तक मास्टर एमराल्ड का उसने ध्यान रखा था, लेकिन लॉन्ग क्लॉ के जाने के बाद इसका ध्यान Sonic के अलावा और कोई नहीं रख सकता था और Sonic के अलावा लॉन्ग क्लॉ को किसी के ऊपर बिलीव नहीं था। अब Sonic का काम था इस मास्टर एमराल्ड को प्रोटेक्ट करने का। लॉन्ग क्लॉ का ये मैप मास्टर एमराल्ड तक पहुंचने का मैप था। अब जब नकल्स डॉक्टर रोबोटनिक्स के पास है तो वो जरूर मास्टर एमराल्ड तक पहुंच जाएंगे। वो पहुंचे उससे पहले Sonic टेल्स को लेके वहाँ पे जाना चाहता था। मैप के जरिए और टेल्स के गैजेट के जरिए इन्हें सबसे पहला क्लू साइबेरिया का मिलता है, जहाँ पे ये रिंग की मदद से साइबेरिया पहुंच जाते हैं। यहाँ अब डॉक्टर रोबोटनिक्स वापस से अपनी लैब में पहुंच चुका था, जहाँ पे उसका असिस्टेंट स्टोन भी था और साथ में नकल्स भी था। ये तीनों मिलकर Sonic के लोकेशन को ढूंढने की कोशिश करते हैं और आखिर में इन्हें पता भी चल जाता है कि Sonic कहाँ है। यहाँ Sonic और नकल्स एक आइस केव के अंदर पहुँचते हैं। यहाँ पे एक बहुत बड़ा दरवाजा था जहाँ पे आउल लैंग्वेज लिखी हुई थी। Sonic के पास अपना मैप था जिसके ऊपर भी कुछ कैरेक्टर्स लिखे हुए थे। साथ ही साथ टेल्स अपने गैजेट की मदद से उस लैंग्वेज को ट्रांसलेट करता है और साथ ही साथ Sonic को बताता है कि आज से हजारों साल पहले अकेटना वॉरियर्स के एक ग्रुप ने मिलके सेवन कियोस एमराल्ड जेम्स को मिलाकर एक पावरफुल और काफी डेंजरस और अनस्टॉपेबल इन्फिनिटी वेपन बनाया, जिसे मास्टर एमराल्ड का नाम दिया गया। जिस क्रीचर के पास में भी ये मास्टर एमराल्ड होगा, इस एमराल्ड की मदद से वो हर किसी को डिफीट कर सकता है, फिर चाहे उसके सामने कितनी ही बड़ी आर्मी क्यों ना हो। और तब यहाँ पे आउल्स पहुंच गए और अकेटना वॉरियर से फाइट की और साथ ही साथ इस मास्टर एमराल्ड को अपने साथ ले गए। अब यहाँ पे आउल्स को पता था कि ये कितना स्ट्रॉन्ग और पावरफुल एनर्जी है, अगर इसे किसी ने गलत सोच से यूज किया तो यूनिवर्स खत्म हो सकती है। इसी कारण इन आउल ने उस एमराल्ड को बचाने के लिए कसम खाई। अंदर जाने के बाद Sonic और टेल्स को आउल के नीचे एक बड़ा सा स्टैंड मिलता है और साथ ही साथ में चार कैरेक्टर्स भी मिलते हैं। और अब Sonic इन कैरेक्टर्स को मैप से मैच करता है, जिसके बाद उस आउल के अंदर पावर आ जाती है और इसी के साथ इनके सामने एक नया कंपास आता है। अब यही कंपास मास्टर एमराल्ड तक पहुंचने की चाबी था, लेकिन यहाँ से बाहर निकलना इनके लिए इतना आसान नहीं था, क्योंकि अब इनके सामने रोबोटनिक्स अपने काफी सारे ड्रोन और नकल्स को लेके यहाँ पहुंच चुका था। यहाँ रोबोटनिक्स अब अपने सारे ड्रोन को Sonic के ऊपर छोड़ देता है, लेकिन Sonic अपनी पावर्स के जरिए इन ड्रोन को ब्लास्ट करता हुआ आगे बढ़ता जाता है। नकल्स भी Sonic के पीछे ही था। Sonic यहाँ पे नकल्स से पूछता है कि आखिर तुम मेरे पीछे क्यों पड़े हो, जहाँ पे नकल्स बताता है कि मैं अकेटना वॉरियर्स का आखिरी वॉरियर हूँ, मेरी सारी टीम लॉन्ग क्लॉ के पास में गई थी और मुझे इसलिए नहीं लेके गए थे क्योंकि उस समय मैं बहुत छोटा था। यहाँ पे अकेटना वॉरियर्स की एक तरफ सारी टीम थी, वहीं पे दूसरी तरफ लॉन्ग क्लॉ की आउल टीम थी, जिसके बाद में सारे अकेटना वॉरियर्स मारे गए और अब इस चीज का बदला नकल्स लेना चाहता था, जिसके बाद वो पूरी यूनिवर्स पे रूल कर सके। Sonic को भी अपना फ्लैशबैक याद आता है कि लॉन्ग क्लॉ ने Sonic को बचाने के लिए ही उसे किसी दूसरे यूनिवर्स में भेज दिया था। उस समय लॉन्ग क्लॉ के सामने अकेटना वॉरियर्स थे। अब यहाँ पे टेल्स Sonic को लेने के लिए पहुंचता है। Sonic यहाँ पे टेल्स को कहता है कि ये कंपास लो और यहाँ से भाग जाओ, बहुत दूर चले जाओ। टेल्स के हाथ में आने से पहले ही ये कंपास डॉक्टर रोबोटनिक्स के हाथ में आ जाता है। नकल्स डॉक्टर रोबोटनिक्स के साथ चला जाता है, लेकिन डॉक्टर रोबोटनिक्स टेल्स के ऊपर एक अटैक करते हैं, जिसके कारण टेल्स वहीं पे गिर जाता है। अब यहाँ इतनी सारी हलचल और इतने सारे ब्लास्ट हुए थे कि आइस माउंटेन अब गिरने वाले थे। अब यहाँ पे Sonic टेल्स को अपने पास उठाता है और वहाँ से काफी तेजी से भागने लगता है। Sonic के पास अब आखिरी एक उम्मीद थी, क्योंकि उसके काफी सारे रिंग्स नीचे भी गिर चुके थे। वो टॉम को कॉल लगाता है और उसे इमरजेंसी के टाइम पे बोलता है। यहीं पे दूसरी तरफ टॉम मैडी के साथ में उसकी बहन रेचल की वेडिंग अटेंड कर रहे थे। अब Sonic के कहते ही टॉम उस रिंग को यूज करने वाला था, लेकिन टॉम के पास असली रिंग नहीं थी, बल्कि असली रिंग एक्सचेंज हो गई थी। यहाँ पे टॉम रेचल के फियांसे रैंडल से वो रिंग वापस मांगता है, क्योंकि जो रिंग टॉम के पास थी उससे कोई पोर्टल ओपन नहीं होता। रैंडल अपनी वेडिंग रिंग देने से मना कर देता है। यहाँ पे रेचल भी टॉम के ऊपर बहुत गुस्सा करती है। आखिर में टॉम को गुस्सा आता है, वो रैंडल को एक पंच मारता है और उससे वही रिंग वापस ले लेता है और उससे पोर्टल ओपन कर देता है। अब यहाँ पे Sonic और टेल्स बाहर तो आ जाते हैं, लेकिन अपने साथ में इतनी सारी स्नो लेके आते हैं कि वो पूरी वेडिंग बर्बाद कर देते हैं। अब हमें पता चलता है कि वो पूरी वेडिंग एक प्लान करी गई वेडिंग थी, क्योंकि यहाँ पे हर जगह फेडरल एजेंट्स थे। लास्ट मूवी के अंदर हम सभी लोगों ने कैप्टन को देखा था जो कि Sonic को देखना चाहते थे, इसी कारण वो हमेशा से ही टॉम और मैडी के ऊपर नजर लगाए हुए थे। यहाँ पे कैप्टन आते ही Sonic और टेल्स को अरेस्ट कर लेते हैं, साथ ही साथ मैडी और टॉम को भी अपने साथ ले जाते हैं। अब जब रेचल की पूरी वेडिंग बर्बाद हो ही चुकी थी तो वो अपनी बहन मैडी की हेल्प करती है टॉम और Sonic को बाहर निकालने में। तभी यहाँ पे इन्हें टेल्स का एक बैग भी मिल जाता है जिसके अंदर खूब सारे गैजेट थे। आगे जाने के बाद मैडी को काफी सारे सोल्जर्स घेर लेते हैं, लेकिन रेचल मैडी की मदद करती है और मैडी वहाँ से टॉम तक पहुँच जाती है। यहाँ डॉक्टर रोबोटनिक्स और नकल्स अब इस कंपास को यूज करने वाले थे, इसी कारण ये लोग मिलकर एक आइलैंड पे पहुँचते हैं। इस आइलैंड पे नकल्स इस कंपास को रख देता है और कंपास को रखते ही ये पूरा आइलैंड चमकने लग जाता है। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये मास्टर एमराल्ड तक पहुंचने की चाबी है, उसी तरीके से जैसे ही कंपास को यूज किया जाता है तो वहाँ एक दरवाजा खुल जाता है। ये पूरा ओशियन दो अलग अलग हिस्सों में बढ़ जाता है। नीचे की तरफ स्टेयर्स निकलती है और यहाँ वही सीक्रेट टेम्पल बाहर निकल आता है। Sonic वहाँ से अकेले ही इस सी में भागने लगता है। Sonic के पास अपनी स्पीड की पावर थी, इसी स्पीड को यूज करते हुए वो पानी के ऊपर तेजी से भागता है। यहाँ Sonic भी इसी टेम्पल में पहुंच जाता है, जहाँ हम देखते हैं कि नकल्स और डॉक्टर रोबोटनिक्स काफी सारे ट्रैप से बचते हुए आगे बढ़ते जा रहे थे, क्योंकि उस पूरे टेम्पल में हर कदम पे जानलेवा ट्रैप्स थे। वहीं पे Sonic के पास भी स्पीड थी, इसी कारण वो काफी ज्यादा तेजी से एमराल्ड के पास पहुंचने वाला था। अब यहाँ पे नकल्स और Sonic एक दूसरे के सामने थे। इन दोनों के बीच अपनी अपनी फाइट स्टार्ट होती है अपनी अपनी पावर्स के साथ में। यहाँ पे Sonic अब नकल्स को बिल्कुल भी माफी नहीं देता और उसको बुरी तरीके से मारने लगता है। Sonic नकल्स को पंच दे दे के सीधा जमीन के अंदर घुसा देता है। वहीं पे इन दो Hedgehog की लड़ाई के अंदर डॉक्टर रोबोटनिक्स इस चीज का फायदा उठा लेते हैं। डॉक्टर रोबोटनिक्स सीधा जाते हैं मास्टर एमराल्ड के पास में। और अब एमराल्ड के टच करते ही डॉक्टर रोबोटनिक्स काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग बन जाते हैं। और अब यहाँ से डॉक्टर रोबोटनिक्स सीधा टेलीपोर्ट होके अपने असिस्टेंट स्टोन के पास पहुंचता है। अब जब एमराल्ड सीक्रेट टेम्पल में नहीं थी तो ये सीक्रेट टेम्पल अपने आप को खत्म कर रहा था और वो पूरा टेम्पल टूटने के कारण इस जगह में पानी भरता जा रहा था। नकल्स के ऊपर एक बड़ा सा बीम आके गिरता है जिसके कारण नकल्स नीचे दब जाता है। Sonic अकेला वहाँ से नहीं भागता। Sonic को तैरना नहीं आता था, फिर भी वो नकल्स की मदद करता है क्योंकि नकल्स नीचे पानी के अंदर था। Sonic अपनी पूरी पावर लगाता है, नकल्स की भी आंखें खुल जाती है। अब ये दोनों एक दूसरे से बात करते हैं कि आखिर इन दोनों ने एक दूसरे की जान क्यों बचाई। दोनों ही कहते हैं कि तुमने मेरी जान बचाई इसलिए मैंने रिटर्न में तुम्हारी जान बचाई। अब यहाँ पे Sonic नकल्स को समझाता है कि हम सब में से बुरा डॉक्टर रोबोटनिक्स है, हम दोनों की फाइट के अंदर वो मास्टर एमराल्ड को अपने साथ ले गया है, अब हम दोनों को साथ में काम करना पड़ेगा, उसने तुम्हारा फायदा उठाया है। ये दोनों हाथ मिला के अब डॉक्टर रोबोटनिक्स से फाइट करने के लिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे पूरी फेडरल यूनिट स्टोन के घर के बाहर खड़ी थी डॉक्टर रोबोटनिक्स को पकड़ने के लिए। यहाँ पे टॉम और मैडी भी पहुँच चुके थे। अब यहाँ पे मास्टर एमराल्ड की पावर डॉक्टर रोबोटनिक्स के अंदर थी, इसी कारण वो बाहर उड़ता हुआ आता है और अपनी पावर्स के कारण वो हर मेटल और स्टील की चीजों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा था। अब यहाँ पे टेल्स, Sonic और नकल्स एक प्लेन के अंदर आगे बढ़ते हुए आते हैं जहाँ पे इन्हें दूर से ही वो जाइंट रोबोट दिखाई देता है। अब ये तीनों अपनी अपनी पावर्स के साथ में एक प्लान बनाते हैं कि ये अपनी पावर्स का यूज करेंगे और डॉक्टर रोबोटनिक्स का ध्यान भटकाएंगे। यहाँ Sonic कहता है कि डॉक्टर रोबोटनिक्स को सिर्फ और सिर्फ मैं चाहिए हूँ, इसलिए मैं उसका ध्यान भटकाऊंगा। Sonic सामने आ जाता है और डॉक्टर रोबोटनिक्स बार बार में Sonic के ऊपर अटैक करने लगता है। वहीं पे टेल्स और नकल्स इस रोबोट के अंदर पहुंच जाते हैं। टेल्स यहाँ पे अपने काफी सारे क्लोन बनाती है और डॉक्टर रोबोटनिक्स को परेशान करने की कोशिश करती है, लेकिन डॉक्टर रोबोटनिक्स के पास इतनी पावर होती है कि वो सारे क्लोन्स को एक ही बार में गिरा देता है। टेल्स यहाँ पे नीचे गिर जाता है, लेकिन असल के अंदर ये बस उसका एक प्लान था। तभी वहाँ पे नकल्स आ जाता है, जिससे कि अब डॉक्टर रोबोटनिक्स से बदला तो लेना ही था। और अब यहाँ पे नकल्स डॉक्टर रोबोटनिक्स को एक पंच मारता है, जिसके कारण मास्टर एमराल्ड वहाँ से बाहर निकल जाता है और नीचे गिर जाता है। अब सभी यहाँ पे इंजर्ड हो चुके थे। एमराल्ड होने के कारण ही अपने माइंड से डॉक्टर रोबोटनिक्स उस रोबोट को कंट्रोल कर पा रहा था, लेकिन अब एमराल्ड नहीं होने के कारण डॉक्टर रोबोटनिक्स उस रोबोट को मैनुअली कंट्रोल करते हैं। Sonic इतना ज्यादा इंजर्ड था कि अपने सामने पड़े हुए एमराल्ड को भी वो नहीं उठा पा रहा था। वो कुछ आगे बढ़ता है, तब तक डॉक्टर रोबोटनिक्स भी उस रोबोट की मदद से आगे बढ़ता जा रहा था। इसी टाइम हम देखते हैं कि टॉम और मैडी एक गाड़ी को लेके Sonic की मदद करने के लिए भागते हैं। यहाँ पे इस रोबोट का पैर इनके ऊपर गिरने ही वाला था कि तभी गाड़ी की मदद से ये लोग आगे निकल जाते हैं। अब जब Sonic के पास ये मास्टर एमराल्ड आ गया था तो Sonic को नहीं पता था कि आखिर इसे यूज कैसे करते हैं। अब यहाँ पे डॉक्टर रोबोटनिक्स इस पूरी जगह पे आग भी लगा देता है जिसके बीच के अंदर ये तीनों बैठे थे। तभी एकदम से सातों जैम्स मिलके एक सर्कल बनाते हैं, यानी कि एक रिंग बनाते हैं जो कि Sonic के अंदर चले जाते हैं। और अब जब Sonic के पास इन सेवन जैम की पावर आती है तो Sonic अल्ट्रासोनिक बन जाता है, बल्कि अब तो उसका कलर भी चेंज हो जाता है, वो येलो गोल्डन जैसा Hedgehog बन जाता है। इतनी पावर्स के साथ में Sonic अब उस पूरे रोबोट के ऊपर अटैक करते जाता है। उस रोबोट के अंदर से लेके बाहर तक वो इतनी होल करता है कि सिर्फ एक स्टेप के साथ में ही वो पूरा रोबोट नीचे गिर जाता है। अब इतनी सारी पावर्स के साथ में Sonic ऐसे खड़ा था कि मानो वो पूरी तरीके से बदल चुका है और इस यूनिवर्स का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट क्रीचर बन चुका है। लेकिन तभी Sonic अपनी पावर दिखाता है, लेकिन वहां से वो क्या मंगाता है? वहां से वो एक हॉट डॉग मंगाता है। तब टॉम और मैडी को लगता है कि हमारा Sonic कभी चेंज नहीं होगा। अब Sonic अपनी बॉडी से उन सेवन जेम्स को बाहर निकाल देता है, क्योंकि Sonic को वो पावर्स नहीं चाहिए थी। वो जैसा है वो बहुत अच्छा है। नकल्स इन सारे जेम्स को लेके वापस से मास्टर एमराल्ड क्रिएट कर देता है। अब यहाँ पे नकल्स और टेल Sonic से पूछते हैं कि आखिर तुमने इतनी सारी पावर्स को क्यों डिनाई किया? तब Sonic कहता है कि इसका हक हम तीनों के ऊपर है। आज के बाद हम तीनों कसम खाते हैं कि हम इस मास्टर एमराल्ड को मिलके प्रोटेक्ट करेंगे। और अब नकल्स और टेल्स भी इसी फैमिली का हिस्सा बन जाते हैं, जहाँ पे ये सभी मिलके बेसबॉल खेलते हैं। और अब टाइम आता है इस मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन का, जहाँ पर हम कैप्टन को अपनी पूरी टीम के साथ में देखते हैं, जो कि सभी मिलके डॉक्टर रोबोटनिक्स को ढूंढ रहे थे, लेकिन उसकी बॉडी कहीं भी नहीं मिल रही थी। इन लोगों का कहना था कि इतने बड़े एक्सीडेंट के बाद में डॉक्टर रोबोटनिक्स नहीं बचेगा, लेकिन हम वहाँ पे सोल्जर की ड्रेस में स्टोन को देखते हैं। गाइज, ये सिर्फ और सिर्फ एक अजम्पशन है कि स्टोन ने जरूर डॉक्टर रोबोटनिक्स को बचा लिया है। इसी के साथ में हम एक ट्यूब के अंदर एक और Hedgehog को देखते हैं जो कि ब्लैक था, और साथ ही साथ मुझे ऐसे लगता है कि अब एक और मूवी बनाई जाएगी जहाँ पे अगली बार भी हमें डॉक्टर रोबोटनिक्स से Sonic के पीछे लगे हुए दिखाई देंगे। साथ ही साथ न्यू विलन भी हमें दिखा दिया गया है। ये एक ब्लैक Hedgehog है और अगर आप सभी लोगों को इसका नाम पता है तो मुझे जरूर comment सेक्शन में comment करके बताइएगा। आप सभी लोगों को ये मूवी कैसी लगी मुझे ये भी आप लोगों को बताना है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।